हेलो दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे डॉक्टर बी आर अंबेडकर की फुल स्टोरी, वो भी हिंदी में। जैसा कि आप देख सकते हैं कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न भी एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं, तो जो बार बार रिपीट होने वाले प्रश्न हैं उनको भी मैं शामिल किया हूं, जो टॉप प्रश्न है। आज ये कह सकते हैं कि आज इस क्लास को आप कंप्लीट करने के बाद डॉक्टर बी आर अंबेडकर से संबंधित कोई भी कंफ्यूजन लेके नहीं घूमेंगे, सारी कंफ्यूजन आपकी दूर होगी आज आपके इस क्लास के बाद। तो चलिए चलते हैं, अपने क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कब और कहाँ हुआ था। तो जैसा कि आप देख सकते हैं 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में महू नामक स्थान पर, जो कि मध्य प्रदेश में एमपी में महू पड़ता है। डॉक्टर अंबेडकर के बारे में तथ्य जैसा कि आप देख देख लिए हैं कि जन्मतिथि 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे हो गया, जन्म स्थान महू एमपी में, और अब जो महू गांव का नाम है, जो महू इनके एरिया का नाम है, उसको अब डॉक्टर अंबेडकर नगर के नाम से रख दिया गया है, उस नाम को बदल दिया गया है। इनके मृत्यु की बात की जाए तो 6 दिसंबर 1956 ईस्वी में पैंसठ साल के उम्र पैंसठ वर्ष के उम्र के साथ इनकी मृत्यु हो गई थी 6 दिसंबर 1956, और 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को इनका जन्म हुआ था। समाधि स्थल की बात की जाए तो चैत्य भूमि नामक समाधि स्थल नामक स्थान पर है, मुंबई महाराष्ट्र। जैसा कि सबको पता है कि महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है और मुंबई में ही चैत्य भूमि है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है इनका अन्य नाम। अन्य नाम बाबा साहब अंबेडकर के नाम से भी ये जाने जाते हैं। और राष्ट्रीयता की बात की जाए तो पूर्ण रूप से भारतीय हैं ये, क्योंकि एमपी में अभी आपने देखा कि एमपी में इनका जन्म स्थान है। और पिताजी के इनके नाम की बात की जाए तो इनके पिता का क्या नाम था, तो रामजी मालोजी सकपाल इनके पिताजी का नाम था और इनके माता का नाम भीमाबाई था। इनके पत्नी की बात की जाए तो रमाबाई अंबेडकर। दोस्तों इनके पत्नी की बात की जाए तो फर्स्ट पत्नी इनकी थी रमाबाई अंबेडकर, विवाह सन 1906 ईस्वी में हुआ था और इनका निधन हो गया 1935 ईस्वी में। और सेकंड इनके पत्नी की बात की जाए तो डॉक्टर सविता अंबेडकर, विवाह 1948 ईस्वी में और इनका निधन सन 2003 में हुआ है। और इनके पुत्र की बात की जाए तो यशवंत भीमराव अंबेडकर इनके पुत्र हैं और पोता की इनके पोते का नाम है प्रकाश अंबेडकर। नेक्स्ट देखते हैं, अब देखेंगे इनके शैक्षिक डिग्री। तो शैक्षिक डिग्री की बात की जाए तो मुंबई विश्वविद्यालय से इन्होंने बीए किया है, फिर कोलंबिया विश्वविद्यालय से एमए, पीएचडी, एलएलडी इन्होंने कोलंबिया विश्वविद्यालय से किया है। लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से इन्होंने एमएससी, डीएससी किया है। ग्रेज इन बैरिस, बैरिस्टर एट लॉ भी लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से किए हैं। नेक्स्ट देखते हैं, अब बात करेंगे हम लोग पुरस्कार सम्मान की। तो दोस्तों इन्हों इनको बोधिसत्व का पुरस्कार 1956 में मिला था, भारत रत्न 1990 में मिला था, Columbian ahead of the Columbian ahead of the year Time 2004 में मिला था, the greatest India the greatest Indian 2012 में मिला था। राजनीतिक दल शेड्यूल कास्ट फेडरेशन, स्वतंत्र लेबर पार्टी, भारतीय रिपब्लिक पार्टी, सामाजिक संगठन, बहिष्कृत हितकारिणी सभा, समता सैनिक दल, ये सब भी इनको पुरस्कार सम्मान मिल चुका है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर अपने माता पिता की चौदहवीं और आखिरी संतान थे। डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का वास्तविक सरनेम अम्बावेडकर था, जैसा कि आप देख सकते हैं, लेकिन उनके शिक्षक महादेव अंबेडकर जो उन्हें बहुत मानते थे, स्कूल रिकॉर्ड में उनका नाम अम्बावडेकर से अंबेडकर कर दिए थे। नेक्स्ट है डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर विदेश जाकर अर्थशास्त्र में डॉक्टरेट यानी कि पीएचडी की डिग्री हासिल करने वाले पहले भारतीय हैं। ये भी ध्यान रखना है कि डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर विदेश में जाकर, इंडिया की बात नहीं हो रही है दोस्तों, यहाँ ध्यान देना है कि विदेश में जाकर पीएचडी की डिग्री हासिल करने वाले पहले भारतीय बने थे। नेक्स्ट है डॉक्टर अंबेडकर की डॉक्टर अंबेडकर की एकमात्र भारतीय हैं जिनकी प्रतिमा लंदन संग्रहालय में कार्ल मार्क्स के साथ लगी हुई है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है भारतीय तिरंगे में अशोक चक्र को जगह देने का श्रेय भी डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर को ही जाता है। नेक्स्ट है अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार जीत चुके अर्थशास्त्री pro Amartya Sen doctor B R Ambedkar को अर्थशास्त्र में अपना पिता मानते हैं। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश और बिहार के बेहतर विकास के लिए बाबा साहेब ने 50 के दशक में ही विभाजन का प्रस्ताव रखा था, जो कि सन 2000 में जाकर ही इनका विभाजन होकर छत्तीसगढ़ और झारखंड का गठन किया गया। जैसा कि आपको पता है कि छत्तीसगढ़ तो एमपी से कट के अलग हुआ है और झारखंड की बात की जाए तो ये बिहार से सन 2000 में कट के अलग हुआ है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है बाबा साहेब की निजी पुस्तकालय राजगृह में पचास हजार से भी अधिक उनकी किताबें थीं और यह विश्व का सबसे बड़ा निजी पुस्तकालय था।
नेक्स्ट है डॉक्टर बाबा साहेब द्वारा लिखी गई पुस्तक waiting for a visa Columbia विश्वविद्यालय में टेक्स्ट बुक है। कोलंबिया विश्वविद्यालय ने सन 2004 में विश्व के शीर्ष सौ विद्वानों की सूची बनाई थी और उसमें पहला नाम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का था। नेक्स्ट है डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर कुल चौंसठ विषयों में मास्टर थे। वे हिंदी, पाली, संस्कृत, अंग्रेजी, फ्रेंच, जर्मन, मराठी, पारसियन, गुजराती जैसे भाषाओं के जानकार थे। और टोटल भाषा की बात की जाए तो इनको इनको टोटल नौ भाषा का ज्ञान था। हिंदी, पाली, संस्कृत, अंग्रेजी, फ्रेंच, जर्मन, मराठी, पर्सियन, गुजराती। और इसके अलावा इनको बात की जाए तो इन्होंने लगभग इक्कीस साल तक विश्व के सभी धर्मों के तुलनात्मक रूप से पढ़ाई की है। इक्कीस साल तक इन्होंने विश्व के सभी धर्म के तुलनात्मक रूप से पढ़ाई की है, यानी कि एक दूसरे से तुलना करके पढ़ाई की है। नेक्स्ट है, बाबा साहेब ने लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में आठ वर्ष में समाप्त होने वाली पढ़ाई केवल दो वर्ष तीन महीने में पूरी की थी। इसके लिए इन्होंने प्रतिदिन इक्कीस इक्कीस घंटे पढ़ाई की थी। डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का अपने आठ लाख पचास हजार समर्थकों के साथ बौद्ध धर्म, आठ लाख पचास हजार समर्थकों के साथ बौद्ध धर्म में दीक्षा लेने विश्व में ऐतिहासिक था, क्योंकि यह विश्व का सबसे बड़ा धर्मांतरण था। बाबा साहेब के बौद्ध धर्म की दीक्षा देने वाले महान बौद्ध भिक्षु महंत वीर चंद्रमणि ने उन्हें इस युग का आधुनिक बुद्ध कहा था। Next, London school of economics से डॉक्टर ऑल साइंस नामक अनमोल डॉक्टरेट पदवी प्राप्त करने वाले बाबा साहेब विश्व के पहले और एकमात्र महापुरुष हैं। कई बुद्धिमान छात्रों ने इसके लिए प्रयास किए, परंतु वे अब तक सफल नहीं हो सके। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देख सकते हैं, विश्व में जिस नेता के ऊपर सबसे अधिक गाने और किताबें लिखी गई हैं वो डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ही हैं। नेक्स्ट है, गवर्नर लॉर्ड लिनलिथगो और महात्मा गांधी का मानना था कि बाबा साहेब 500 स्नातकों तथा हजारों विद्वानों से भी अधिक बुद्धिमान हैं। नेक्स्ट है, पीने के पानी के लिए सत्याग्रह करने वाले बाबा साहेब विश्व के प्रथम और एकमात्र सत्याग्रही थे। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ चौवन में काठमांडू नेपाल में आयोजित जगजीत उन्नीस सौ चौवन में काठमांडू नेपाल में आयोजित जागतिक बौद्ध धर्म परिषद में बौद्ध भिक्षुओं ने डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर को बौद्ध धर्म की सर्वोच्च उपाधि बोधिसत्व प्रदान की थी। उनकी प्रसिद्ध किताब दी बुद्धि एंड his धम्म भारतीय बौद्धों का धर्म ग्रंथ है। नेक्स्ट है, डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर ने भगवान बुद्ध, संत कबीर और महात्मा फूले इन तीनों महापुरुषों को अपना गुरु माना है। दुनिया में सबसे अधिक स्टेचू बाबा साहेब की ही है। अगर दुनिया में सबसे अधिक स्टेचू किसकी बनी है ये क्वेश्चन किया जाए तो उसमें बाबा साहेब का ही नाम आएगा। इनकी जयंती भी पूरे विश्व में ही मनाई जाती है, ये भी आपको बात ध्यान रखना है।
नेक्स्ट है, ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय द्वारा किए गए the makers of the universe नामक जागतिक सर्वेक्षण के आधार पर पिछले दस हजार वर्षों के शीर्ष सौ मानवतावादी विश्व मानवों की सूची बनाई गई थी, जिसमें चौथा नाम डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का था। विश्व में हर जगह बुद्ध की बंद आंखों वाली प्रतिमाएं एवं पेंटिंग दिखाई देती है, लेकिन बाबा साहब जो उत्तम चित्रकार भी थे, उन्होंने सर्वप्रथम बुद्ध की ऐसी पेंटिंग बनाई थी जिसमें बुद्ध की आंखें खुली हुई दिखाई थी। नेक्स्ट है, बाबा साहेब का पहला स्टेच्यू उनके जीवित रहते हुए ही 1950 ईस्वी में बनाया गया था और यह स्टेच्यू कोल्हापुर शहर में स्थित है। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि कोल्हापुर शहर कहाँ स्थित है। नेक्स्ट है, डॉक्टर अंबेडकर द्वारा दिए गए सुझावों पर देश में कई संस्थाओं का निर्माण हुआ है। उनमें से एक है RBI, reserve bank of India, भारतीय रिजर्व बैंक। उन्हीं के डॉक्टर बी आर अंबेडकर के सुझावों पर ही, उनके विचारों पर ही आधारित है, जो कि इन्होंने हिल्टन यंग कमीशन को प्रस्तुत किए थे। उसी के तर्ज पर भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किया गया था। नेक्स्ट है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा किए गए the maker of the universe नामक विश्व सर्वेक्षण के आधार पर पिछले दस हजार वर्षों के शीर्ष सौ मानवतावादी विश्व मानवों की सूची में चौथा नाम डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का था। डॉक्टर अंबेडकर की जीवनी पर आधारित हम पंद्रह जीके की क्वेश्चन लाए हैं, जो कि आंसर के साथ में हम लोग देखेंगे। इन पंद्रह जो आप पंद्रह क्वेश्चन देखने वाले हैं अभी, ये बहुत ही टॉप क्वेश्चन है, यानी कि ये बार बार एग्जाम में रिपीट होते हैं। तो चलिए चलते हैं, इन क्वेश्चनों को भी देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, डॉक्टर अंबेडकर का जन्म किस राज्य में हुआ था? ऑप्शन ए है महाराष्ट्र, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है कर्नाटक, ऑप्शन डी है गुजरात। तो आपको बताना है कि यदि आप वीडियो कहीं मिस नहीं किए होंगे बीच में तो आप इस क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे और इस पंद्रह से पंद्रह में पंद्रह क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। मैं बताऊंगा, लेकिन मैं लास्ट में बताऊंगा। पहले आपको बताना है कि डॉक्टर अंबेडकर का जन्म किस राज्य में हुआ था। आप इन पंद्रह क्वेश्चन में जब वीडियो लास्ट में ख़त्म होगा तो उसमें जाके आपको कमेंट करना है कि आप कितने का आंसर सही कर पाए हैं। तो इसका आंसर बी करेक्ट हो जाएगा हमारा, मध्य प्रदेश। डॉक्टर अंबेडकर का जन्म मध्य प्रदेश में हुआ था, वो भी महू नामक स्थान पर। उनके पिता महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले में अंबाडवे गांव के निवासी थे, लेकिन वहां से जाके उन्होंने महू में शिफ्ट हो गए थे। वहीं पे डॉक्टर बी आर अंबेडकर का जन्म हुआ था और इस समय उसको अंबेडकर नगर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर अंबेडकर का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन ए है चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी, ऑप्शन बी है चौदह अप्रैल अठारह सौ तिरानवे ईस्वी, ऑप्शन सी है पंद्रह जनवरी अठारह सौ नवासी ईस्वी, ऑप्शन डी है छह दिसंबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी।
तो आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो दोस्तों इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी को डॉक्टर बी आर अंबेडकर का जन्म हुआ था, जो कि महू नामक स्थान मध्य प्रदेश में। और जैसा कि मैं बता चुका हूं कि अब डॉक्टर अंबेडकर नगर के नाम से महू को जाने जाना लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर अंबेडकर के पिता का क्या नाम था? ऑप्शन ए है रामजी मलोजी सकपाल, ऑप्शन बी है संभाजी सकपाल, ऑप्शन सी है यशवंत संभा अंबेडकर, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो दोस्तों इसका भी ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, रामजी मलोजी सकपाल डॉक्टर अंबेडकर के पिता का नाम है। जैसा कि आप नीचे देख सकते हैं व्याख्या में, डॉक्टर अंबेडकर के पिता का नाम रामजी सक रामजी मलोजी सकपाल था और माता का नाम भीमाबाई था। डॉक्टर अंबेडकर अपने माता पिता की चौदहवीं संतान थे, ये भी बात आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन डॉक्टर अंबेडकर के बारे में सही नहीं है? यहाँ ध्यान देना है कि सही नहीं है। ऑप्शन ए है भीमराव लगभग पंद्रह वर्ष आयु के थे तो उनकी शादी नौ साल की लड़की रमाबाई से कराई गई थी। ऑप्शन बी है भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई अंबेडकर के विचारों पर आधारित था जो उन्होंने हिल्टन यंग कमीशन को प्रस्तुत किए थे। ऑप्शन सी है वे स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि एवं न्याय मंत्री थे। ऑप्शन डी है उन्होंने 1965 में बौद्ध धर्म अपना लिया था। तो बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन गलत है। तो दोस्तों इसका ऑप्शन डी गलत हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही नहीं है। जैसा कि आप देख सकते हैं ऑप्शन डी को छोड़कर सभी ऑप्शन सही हैं। डॉक्टर अंबेडकर ने 1956 में बौद्ध धर्म अपना लिया था, न कि 1965 में। 1956 सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर अंबेडकर को भारत रत्न कब दिया गया था? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ पचासी ईस्वी, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी, ऑप्शन डी है उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी। तो आपको बताना है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारत रत्न कब दिया था, कब दिया गया था या कब प्राप्त हुआ था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट, उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में बी आर अंबेडकर को भारत रत्न दिया गया था। और उस समय सरकार की बात की जाए तो विश्वनाथ प्रताप सिंह की सरकार थी उस समय। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर अंबेडकर के समाधि स्थल को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए है समता स्थल, ऑप्शन बी है चैत्य भूमि, ऑप्शन सी है वीर भूमि, ऑप्शन डी है बौद्ध भूमि। तो आपको बताना है इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है कि डॉक्टर अंबेडकर जी के समाधि स्थल को किस नाम से जाना जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट, चैत्य भूमि के नाम से डॉक्टर बी आर अंबेडकर के समाधि स्थल को जाना जाता है, जो कि मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है चैत्य भूमि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस राजनीतिक दल का गठन डॉक्टर अंबेडकर ने नहीं किया है? ऑप्शन ए है भारतीय रिपब्लिक पार्टी, भारतीय रिपब्लिकन पार्टी, ऑप्शन बी है स्वतंत्र लेबर पार्टी, ऑप्शन सी है schedule caste federation, option D है दलित शोषित समाज संघर्ष समिति। तो आपको बताना है कि कौन सी पार्टी का गठन नहीं किया गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, दलित शोषित समाज संघर्ष समिति का गठन अंबेडकर जी के द्वारा नहीं किया गया था, ये काशीराम जी के द्वारा किया गया था। दलित शोषित समाज संघर्ष समिति का संगठन जो हुआ था ये काशीराम जी के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के निर्माण के लिए गठित किस समिति के अध्यक्ष डॉक्टर अंबेडकर थे? ऑप्शन ए है प्रस्तावना समिति, ऑप्शन बी है प्रारूप समिति, ऑप्शन सी है झंडा समिति, ऑप्शन डी है संघ संविधान समिति। तो आपको बताना है कि भारतीय संविधान के निर्माण के लिए गठित किस समिति का अध्यक्ष डॉक्टर अंबेडकर बने थे। इन चारों ऑप्शन में से आपको बताना है कौन सा ऑप्शन सही है। तो हमारा दोस्तों ऑप्शन बी सही हो जाएगा कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर बी आर अंबेडकर बने थे। भारतीय संविधान के निर्माण के लिए गठित प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर अंबेडकर चुने गए थे। 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान के निर्माण हेतु सात सदस्यीय प्रारूप समिति का गठन किया गया था और उसी गठन के अध्यक्ष बने थे, प्रारूप समिति के अध्यक्ष बने थे doctor B R Ambedkar. Next question है, निम्नलिखित में से किस किताब को डॉक्टर अंबेडकर ने नहीं लिखा है? ऑप्शन ए है पाकिस्तान पर विचार, ऑप्शन बी है जाति का उच्छेद, ऑप्शन सी है रुपए की समस्या, ऑप्शन डी है गांधी, नेहरू और टैगोर। तो आपको बताना है कौन सा नहीं लिखा गया है। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि ऑप्शन डी की जो नाम लिखा गया है गांधी, नेहरू और टैगोर, ये अंबेडकर जी के द्वारा नहीं लिखा गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी के पीने के पानी के लिए सत्याग्रह करने वाले प्रथम और एकमात्र सत्याग्रही कौन थे? ऑप्शन ए है महात्मा गांधी, ऑप्शन बी है वल्लभा भाई पटेल, वल्लभ भाई पटेल, ऑप्शन सी है डॉक्टर अंबेडकर, ऑप्शन डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि पीने के लिए पानी, पीने के पानी के लिए सत्याग्रह करने वाले प्रथम एकमात्र भारतीय कौन थे, एकमात्र सत्याग्रही कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी डॉक्टर अंबेडकर। पीने के पानी के लिए सत्याग्रह करने वाले प्रथम और एकमात्र सत्याग्रही डॉक्टर अंबेडकर थे। उन्होंने 20 मार्च 1927 को महाड शहर में अछूत समुदायों को भी शहर की चवदार तालाब से पानी लेने का अधिकार दिलाने के लिए सत्याग्रह चलाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पूना पैक्ट के बारे में सही नहीं है? ऑप्शन ए है पूना पैक्ट 24 सितंबर 1934 को हुआ था। आपको बताना है कि कौन सा सही नहीं है। ऑप्शन ए है पूना पैक्ट 24 सितंबर सन 1934 ईस्वी को हुआ था। ऑप्शन बी है पूना पैक्ट महात्मा गांधी और डॉक्टर अंबेडकर के बीच में हुआ था। ऑप्शन सी है पूना पैक्ट में दलितों के लिए अलग निर्वाचन और दो वोट का अधिकार खत्म हो गया था। ऑप्शन डी है पूना पैक्ट के बाद दलितों के लिए आरक्षित सीटों की संख्या प्रांतीय विधानमंडलों में इकहत्तर से बढ़ाकर एक सौ सैंतालीस और केंद्रीय विधायिका में कुल सीटों का 18 परसेंट कर दी गई थी। तो आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही नहीं है, कौन सा कथन सही नहीं है। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गलत हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए सही नहीं है। ये 1934 के जगह पे 1932 हो जाएगा, जैसा कि आप नीचे देख सकते हैं। पूना पैक्ट 24 सितंबर 1932 को महात्मा गांधी और डॉक्टर अंबेडकर के बीच में हुआ था। इस समय गांधी जी पुणे की यरवदा जेल में कम्युनल अवार्ड के विरोध में आमरण अनशन कर रहे थे। ऐसा कहा जाता है कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने बेमन से रोते हुए पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर किए थे, यानी कि पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर ये बेमन से किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस भारतीय ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? ऑप्शन ए है डॉक्टर अंबेडकर, ऑप्शन बी है महात्मा गांधी, ऑप्शन सी है जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन डी है मदन मोहन मालवीय। तो आपको बताना है कि तीनों गोलमेज में सम्मेलन लेने वाले कौन से भारतीय थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A doctor B R Ambedkar. Doctor Ambedkar ने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था। गांधी जी ने केवल दूसरी गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, वो भी कांग्रेस की तरफ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है the problem of the rupee its origin and its solution पुस्तक के लेखक कौन है? महात्मा, ऑप्शन ए है महात्मा गांधी जी, ऑप्शन बी है M N Roy, option C है B R Ambedkar, option D है सरोजनी नायडू। तो आपको बताना है कि इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है।
तो जैसा कि देख सकते हैं ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, बी आर अंबेडकर के द्वारा the problem of the rupee पुस्तक लिखी गई थी। यह यह किताब उनकी सबसे चर्चित किताबों में से एक है। आज भी यह भारत में बेस्ट सेलिंग बुक में गिनी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना की थी? ऑप्शन ए है महात्मा फूले, ऑप्शन बी है डॉक्टर अंबेडकर, ऑप्शन सी है गोविंद रानाडे, ऑप्शन डी है गोविंद वल्लभ पंत। तो आपको बताना है कि बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना किसके द्वारा किया गया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना की गई थी। 1924 में अछूतों को शिक्षा को बढ़ावा देने और उन्हें ऊपर उठाने के प्रयास के रूप में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पत्रिका डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा शुरुआत नहीं की गई थी? ऑप्शन ए है मूक नायक, ऑप्शन बी है बहिष्कृत भारत, ऑप्शन सी है प्रबुद्ध भारत, ऑप्शन डी है सरस्वती। तो आपको बताना है कि इन चारों बुक में से, इन चारों पत्रिका में से कौन सी पत्रिका की शुरुआत बी आर अंबेडकर के द्वारा नहीं की गई थी। यहाँ ध्यान देना है कि नहीं की गई थी। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सरस्वती, ये गलत हो जाएगा। दलित अधिकारों की रक्षा के लिए डॉक्टर अंबेडकर ने बहिष्कृत बहिष्कृत भारत मूक नायक समता प्रबुद्ध नामक पत्रिका के स्टार्टअप किया था। अब हम लोग देखेंगे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के प्रसिद्ध कथन। इन इनका कथन है कि हम सबसे पहले और अंत में भी भारतीय हैं, यानी कि सबसे पहले भी भारतीय हैं और सबसे अंत में भी भारतीय हैं। अगला है शिक्षित बनो, संगठित रहो, संघर्ष करो। अगला है जीवन लंबा नहीं बल्कि बड़ा और महान होना चाहिए। अगला है यदि मुझे लगेगा कि संविधान का दुरुपयोग हो रहा है तो मैं सबसे पहले सबसे पहले मैं इस संविधान को जलाऊंगा। कहने का मतलब समझिए कि यदि मुझे लगेगा कि संविधान का दुरुपयोग हो रहा है तो सबसे पहले मैं इस संविधान को जलाऊंगा। अगला है मैं बहुत मुश्किल से इस कारवां को इस स्थिति तक लाया हूँ, यदि मेरे लोग, मेरे सेनापति इस कारवां को आगे नहीं ले जा सके तो पीछे भी मत ले जाने देना। नेक्स्ट है संविधान मात्र वकीलों का दस्तावेज नहीं बल्कि हमारे जीवन का माध्यम है। नेक्स्ट है नवंबर 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को देश को संविधान सौंपते हुए डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था, मैं समझता हूं कि कोई संविधान चाहे जितना अच्छा हो वह बुरा साबित हो सकता है यदि उसका अनुसरण करने वाले लोग बुरे हों। एक संविधान चाहे जितना बुरा हो वह अच्छा साबित हो सकता है यदि उसका पालन करने वाले लोग अच्छे हों।
अगला है, जो कौम अपना इतिहास नहीं जानती है वे कौम कभी भी अपना इतिहास नहीं बना सकती है। तो बिल्कुल दोस्तों सही बात है कि जो कौम अपना इतिहास नहीं पता है वो कौम अपना इतिहास कभी नहीं बना सकती। नेक्स्ट है, मैं उसी धर्म को मानता हूँ जो हमें समानता और स्वतंत्रता और आपस में भाईचारा रखना सिखाता है। नेक्स्ट है, समाज में अनपढ़ लोग हैं, ये हमारे समाज की समस्या नहीं है, लेकिन जब समाज के पढ़े लिखे लोग भी गलत बातों का समर्थन करने लगते हैं और गलत को सही दिखाने के लिए अपने बुद्धि का उपयोग करते हैं, यही हमारे समाज की समस्या है। नेक्स्ट है, कौन सा समाज कितना तरक्की कर चुका है इसको जानने के लिए उस समाज के महिलाओं की डिग्री देख लेना। शिक्षा, अगला है, शिक्षा वो शेरनी है जो इसका दूध पिएगा तो दहाड़ेगा। नेक्स्ट है, हमारे संविधान में मत का अधिकार एक ऐसी ताकत है जो कि किसी ब्रह्मास्त्र से, से कहीं अधिक ताकत रखता है। नेक्स्ट है, ज्ञान व्यक्ति के जीवन जीने का आधार है। नेक्स्ट है, भाग्य में विश्वास रखने के बजाय अपने शक्ति और कर्म में विश्वास रखना चाहिए। नेक्स्ट है, शिक्षा का अधिकार जितना पुरुषों का है उतना ही अधिकार महिलाओं का भी है। नेक्स्ट है, न्याय हमेशा समानता के विचार को पैदा करता है। तो दोस्तों यहीं इस क्लास को हम ख़त्म करेंगे क्योंकि ये क्लास बहुत लंबा होता जा रहा है। शायद अब आपको डॉक्टर बी आर अंबेडकर से संबंधित कोई कन्फ्यूजन नहीं रह गया होगा। यदि अभी भी कोई कन्फ्यूजन रह गया है तो वो आप नीचे कमेंट करिएगा, मैं आपके कमेंट का बिल्कुल जवाब दूंगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ अगले क्लास में।